स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल Avi_Vision में। आज हम सभी class 10th के Trigonometry चैप्टर के एक्सरसाइज 8.1 के क्वेश्चन नंबर 3 को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन मैंने NCERT बुक से लिया है और ये class 10th से बिलोंग करता है। ओके, तो ध्यान में रखेंगे, ये पेज नंबर 181 का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 कहता है कि if sine A equal to three by four, calculate cos A and tan A. Sine A का वैल्यू दे रखा है थ्री बाई फोर, तो आपको कॉस ए और टेन ए के वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे देखिए, जो साइन ए बराबर दिया हुआ है उसको आप लिख लीजिए, साइन ए बराबर थ्री बाई फोर है और साइन ए का फॉर्मूला क्या होता है, पी बाई एच। तो यहाँ पे आप देखिए पी का वैल्यू 3, इसके सामने वाला देखिएगा, पी का वैल्यू 3 और एच का वैल्यू कितना है 4। और किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में आप देखेंगे तो तीन साइड होता है, जिसमें एक होता है पी बी एच। तो पी का वैल्यू आपको पता चल गया, एच का वैल्यू आपको पता चल गया, बी का वैल्यू हमको मालूम करना है पहले। ओके, तो बी निकालने के लिए पाइथागोरस थ्योरम को आप लगा दीजिए। According to Pythagoras theorem we have h square equal to P square plus B square होता है, आप सभी जानते हैं। तो बी स्क्वायर के वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए पी स्क्वायर को इक्वल टू के ये साइड ले जाइए, तो बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा H square minus P square. तो बी का वैल्यू हो जाएगा root over H square minus P square. Okay, तो एच का वैल्यू यहाँ क्या दिया है देखिए आप, एच का वैल्यू है 4, तो यहाँ लिखिए 4 का स्क्वायर, और पी का वैल्यू है 3, तो यहाँ लिख देंगे आप 3 का स्क्वायर। ओके, तो 4 का स्क्वायर करेंगे तो 16 और 3 का स्क्वायर करेंगे तो 9। ओके, तो यहाँ आ जाएगा हमारा root over seven. That means कि बी का वैल्यू हो गया रूट ओवर सेवन। ओके, अब क्या करेंगे, अब हमको फाइंड आउट करना था कॉस ए का वैल्यू, तो कॉस ए इक्वल टू लिखेंगे, कॉस ए का क्या फॉर्मूला होता है, बी बाई एच। तो बी का स्थान में बी के स्थान में रूट ओवर सेवन और एच के स्थान में क्या रख देंगे हम, जो दिया हुआ था हमारा value four, root over seven by four, ये आंसर हो जाएगा। उसके बाद टेन ए के भी वैल्यू को फाइंड आउट करना है, तो टेन ए के वैल्यू को कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो टेन ए इक्वल टू लिख देंगे, टेन ए इक्वल टू क्या फॉर्मूला होता है टेन ए का या टेन थीटा का, तो P by B, that means कि पी का वैल्यू कितना है यहाँ पे थ्री, तो थ्री लिख देंगे, और बी का वैल्यू कितना निकल कर आ गया है रूट ओवर सेवन, तो रूट ओवर सेवन, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, तो आई होप कि आप सभी समझ पाए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, given fifteen cot A equal to eight, find sine A and sec A. मतलब पंद्रह कॉट ए बराबर आठ दिया हुआ है, साइन ए और सेक ए के वैल्यू को हम लोगों को फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, यहाँ लिखेंगे given that पंद्रह cot A equal to eight, तो यहाँ पे देखिए यहाँ गुना का रिलेशन रहता है, तो इसको क्या करेंगे, कॉट ए इक्वल टू आ जाएगा हमारा एट बाई फिफ्टीन। पंद्रह कॉट ए था तो गुना में था तो इक्वल टू के वो साइड जाके डिवाइड में हो गया। ओके, अब कॉट थीटा का क्या फॉर्मूला होता है, टेन थीटा का उल्टा होता है, तो टेन थीटा का फॉर्मूला होता है पी बाई बी, तो कॉट थीटा का फॉर्मूला को हो जाएगा हमारा बी बाई पी, मतलब इसी फॉर्मूला को उल्टा लिख देंगे। ओके, क्योंकि टेन थीटा कॉट थीटा का उल्टा होता है, दोनों एक दूसरे को उल्टा होता है। ओके, तो बी का वैल्यू हो गया एट और पी का वैल्यू हो गया फिफ्टीन, तो बचा एच का वैल्यू। एच का वैल्यू आप फाइंड आउट कर लेंगे पाइथागोरस थ्योरम से। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि h square equal to P square plus B square. तो एच इक्वल टू अगर आप निकालेंगे तो स्क्वायर जब हटता है तो इक्वल टू को वो साइड जाके अंडर रूट हो जाता है, तो P square plus B square. तो यहाँ पे हो जाएगा आपका एच का वैल्यू, पी के जगह में आप पंद्रह का स्क्वायर और बी के जगह में इसके वैल्यू को पुट कर दीजिए एट का स्क्वायर, तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह का स्क्वायर कीजिएगा तो आ जाएगा दो सौ पच्चीस और आठ का स्क्वायर कीजिएगा तो हो जाएगा चौंसठ, मतलब यहाँ निकल कर आ जाएगा आपका, जोड़ दीजिएगा इसको पाँच चार नौ छः दो आठ और यहाँ दो, तो दो सौ नवासी को जब आप तोड़ेंगे तो सत्रह इंटू सत्रह बार में टूट जाएगा, है ना, सेवनटीन इंटू सेवनटीन बार में टूट जाएगा, तो दो गो के बदले एक ठो निकाल दीजिए बाहर, आ जाएगा आपका सेवनटीन। ओके, तो एच का वैल्यू हम लोगों का आ गया सेवनटीन। तब क्या करेंगे, एच का वैल्यू तो फाइंड आउट हो गया, अब हमको निकालना था साइन ए का वैल्यू, तो sine A equal to P by H, तो P का वैल्यू कितना है 15 रख देंगे, और h का वैल्यू कितना निकल कर आया है 17, 15 बाई 17 इसका आंसर हो जाएगा। Sec A, sec A equal to, sec A किसका उल्टा होता है कॉस का, तो कॉस का फॉर्मूला होता है b by h, तो उसी के फॉर्मूला को आप उल्टा कर दीजिए, h by b कर दीजिए, तो h का वैल्यू 17 होगा और b का वैल्यू कितना है 8 दिया हुआ है, तो 8 रख दीजिए, इसका आंसर हो जाएगा 17 बाई 8। ओके, तो I hope कि आप समझ पाए होंगे। साइन ए का वैल्यू हो जाएगा 15 बाई 17 और सेक ए का वैल्यू हो जाएगा 17 बाई 8। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, sec theta equal to दे रखा है 13 बाई 12, तो कैलकुलेट करना है अदर ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज को। ओके, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, sec theta equal to 13 by 12, sec theta cos theta का उल्टा होता है, तो फॉर्मूला को आप उल्टा लिखिए h by B. Okay, तो h का वैल्यू आपको पता चल जाएगा 13, ऊपर वाला देखिएगा, और नीचे वाला b का वैल्यू 12, तो h equal to 13 और b equal to 12, तो p का वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम। तो अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, h स्क्वायर इक्वल टू होता है p square plus b square, तो p स्क्वायर का वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिएगा, हो जाएगा h square minus b square, b square उधर चल जाएगा, तो p का में जो स्क्वायर लगा है उसको इक्वल टू को वो साइड भेज देंगे, तो अंडर रूट हो जाएगा h square minus b square. Okay, तो यहाँ पे h का वैल्यू कितना है 13, 13 का स्क्वायर कर देंगे और b का वैल्यू कितना है 12, 12 का स्क्वायर कर देंगे, तो 13 का स्क्वायर कितना होता है 169 और 12 का स्क्वायर 144, इसको माइनस कर देंगे, यहाँ आ जाएगा 5, फिर यहाँ आ जाएगा 2 और 1 1 कैंसिल हो जाएगा, तो 25 आ गया, मतलब इसको तोड़ देंगे 5 इंटू फाइव में, तो आ वैल्यू आ जाएगा आपका 5, मतलब P का वैल्यू आपका कितना आ गया 5। अब क्या कर रहा, क्या कह रहा है क्वेश्चन कि अदर ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो को फाइंड आउट करना है, सेक थीटा का वैल्यू दिया हुआ था, तो कैसे करेंगे, साइन थीटा का निकालेंगे, तो साइन थीटा का फॉर्मूला होता है p by H, तो p का वैल्यू है 5 और h का वैल्यू है कितना, h का वैल्यू है यहाँ 13, तो यहाँ 5 बाई 13 इसका आंसर हो जाएगा। साइन थीटा और कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा इसके बाद निकालिएगा आप। ओके, तो कॉसेक थीटा इसका उल्टा होता है, तो इसी के फॉर्मूला को उल्टा लिख दीजिएगा h by P, तो इसी के वैल्यू को उलट दीजिएगा 13 बाई 5 हो जाएगा इसका आंसर। ओके, साइन के बाद आपका आता है कॉस थीटा, कॉस थीटा का वैल्यू होता है b by h. Cos theta का फॉर्मूला क्या होता है, b by H. तो b का जो है वो वैल्यू दिया हुआ है 12 और h का वैल्यू जो है वो दिया हुआ है 13, तो 12 बाई 13 इसका आंसर हो जाएगा। और कॉस थीटा का उल्टा होता है सेक थीटा, तो सेक थीटा तो दिया ही हुआ है क्वेश्चन में, उसको निकालने का जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी sec theta equal to thirteen by twelve आप लिख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है टेन थीटा, तो टेन थीटा का फॉर्मूला होता है p by b. Okay, तो p by b formula होता है, तो p का वैल्यू यहाँ कितना है 5, तो 5 रख दीजिए, और b का वैल्यू कितना है 12, तो 5 बाई ट्वेल्व इसका आंसर हो जाएगा। और टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा होता है, तो कॉट थीटा का इसी फॉर्मूला को आप उल्टा कर दीजिए b by P. Okay, तो b का वैल्यू है 12 और p का वैल्यू है 5, तो 12 बाई 5 इसका आंसर होगा। तो अदर ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियो यही है, तो यही सब हमार हम लोगों का आंसर हो जाएगा। तो I hope कि आप समझ पाए होंगे। तो स्टूडेंट्स, यदि आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें अगर आपको किसी भी तरह का डाउट हो। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ। ओके, आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।